rsi 80 के ये नई वीडियो में आपका स्वाकत है, इस वीडियो हम जानेंगे rsi 80 एक्जाम के बहुती महत्रपून कुष्यन आंसर के बारेंगे, इस वीडियो मेम जानेंगे rsi 80 के पैपर के 35 पूरे कुष्यन जिसे आप rsi 80 2010 में आसाने आज का हमारा पहला प्रशन है निम्द में से कौन सा एक राज़स्तान संपर्ग का चरण नहीं है उप्शन A, Registration, उप्शन B, Modern, उप्शन C, Scrutinization, और उप्शन D, Allocation उप्शन C, Scrutinization, क्योंकि Scrutinization राज़स्तान संपर्ग का एक चरण नहीं है अगला प्रशन A, G2B का तात्पर्य है, उप्शन A, Government to Business, उप्शन B, Pack Office, उप्शन C, Government to Employ, और उप्शन D, All तो इसका सही उप्शन A, Government to Business, क्योंकि G2B का तात्पर्य है, Government to Business होता है अगला प्रशन A, EPDES प्रणाली के संदर्ग में, FPS का पुरा रूप क्या है उप्शन A, Financial Planning System, उप्शन B, First Price Scheme, उप्शन C, Fair Price Shop, और उप्शन D, A और C, दोनों तो इसका सही उप्शन C, Fair Price Shop, क्योंकि EPDES प्रणाली के संदर्ग में, FPS का पुरा नाम Fair Price Shop है अगला प्रशन A, G2C का तात्पर्य है उप्शन A, Back Office, उप्शन B, Government to Business, उप्शन C, Government, और उप्शन D, Government to Citizens तो इसका सही उप्शन D, Government to Citizens, क्योंकि G2C का तात्पर्य है, Government to Citizens होता है अगला प्रशन है, सरकारी सेवां को नागरिकों तक किस माध्यम से पहुँचाया जाता है उप्शन A, E Governance, उप्शन B, Government to Citizens, उप्शन C, Government Business, और उप्शन D, Citizens तो इसका सही उप्शन A, E Governance, क्योंकि सरकारी सेवां को नागरिकों तक E Governance के माध्यम से पहुचाया जाता है अगला प्रशन है, G2G का तात्पर्य है, उप्शन A, Government to Employ, उप्शन B, Government to Business, उप्शन C, Government to Government, और उप्शन D, Government to Citizens तो इसका सही उप्शन C, Government to Government, क्योंकि G2G का तात्पर्य है, Government to Government होता है अगला प्रशन है, HTML का विस्तित रूप क्या है, उप्शन A, Hypertext Message Language, उप्शन B, Hyper Transfer Massive Language, उप्शन C, Hypertext Mark Language, और उप्शन D, Hypertext Markup Language तो इसका सही उत्रो जगा, उप्शन D, Hypertext Markup Language, जिसने हम शॉर्ट में HTML के नाम से जानते हैं अगला प्रशन है, प्लास्टिक का विक्तान कार्ड होता है, उप्शन A, Credit Card, उप्शन B, Debit Card, उप्शन C, A और B, दोनों, और उप्शन D, उप्षन D, उप्परकत सभी तो इसका सही उतर हो जएगा option C, A और B दोनो क्योंकि credit card और debit card दोनो ही plastic का भुगतान कार्ड है अगला प्रशन है खातों में भुगतान, रोज मरा के बिलो का भुगतान, पीमा प्रीमियम, बैक स्टेट्मेंट, आधिकी अनुमती देता है option A, internet banking, option B, e-commerce, option C, email, और option D, google तो इसका सही उतर है option A, internet banking क्योंकि internet banking हमें खातों में भुगतान, रोज मरा के बिलो का भुगतान, पीमा प्रीमियम, और बैक स्टेट्मेंट आधिकी अनुमती देता है अगला प्रशन है, NPCI का पुरा नाम है option A, net payment, council of India option B, national payment, corporation of India option C, national payment, council of India option D, national payment, council of India तो इसका सही उतर हो जगा option B, national payment, corporation of India जैसे हम शॉर्ट में NPCI कहते है अगला प्रशन है, रुपे debit card क्या है option A, Geralt debit card option B, बारत के राष्टे बुगतान, निगम, द्वारा प्रस्तुत किया गया option C, सभी ATM और POS मशिनों पर इस्तिकता और option D, उप्रग सभी तो इसका सही उतर हो जगा option D, उप्रग सभी क्योंकि रुपे debit card है, गेरुलर debit card है जो कि बारत के राष्टे बुगतान द्वारा प्रस्तुत किया गया है और ये सभी ATM और POS मशिन पर कायरे करता है तो इसका सही उतर हो जगा option D, उप्रग सभी अगला प्रस्तिय बुगतान प्रणाली द्वारा विक्सित किया गया है option A, UPI, option B, IDBI, option C, SBI, और option D, ICICI तो इसका सही उतर हो जगा option A, UPI क्योंकि UPI राष्टिय बुगतान प्रणाली द्वारा विक्सित किया गया है अगला प्रस्त नहीं, CVV सुरक्षा कोट कितने अक्षरों में होता है option A, option B, 2, option C, 3, और option D, 4 तो इसका सही उतर हो जगा option C, 3 क्योंकि CVV सुरक्षा कोड तीन अक्षरों में होता है अगला प्रशन है भारत के राष्टिय बुगता निगम द्वारा बनाया और लॉंच किया गया है अप्शन A रूपे, अप्शन B विसा, अप्शन C मास्टर और अप्शन D मेस्ट्रो तो इसका सही उत्र जगा ऑप्शन A रूपे, क्योंकि रूपे कार्ड भारत के राष्टिय बुगता निगम द्वारा बनाया गया और लॉंच किया गया कार्ड है अगला प्रशन है डेविट कार्ड को कहा जाता है अगला प्रशन है, मोबाइल वालेट का डिजिट समतुल्य है अप्शन A बोतिक वालेट, अप्शन B बोतिक बटुए, अप्शन C, A और B दोनो और अप्शन D इन में से कोई नहीं तो इसका सही उत्र जगा अप्शन C, A और B दोनो क्योंकि मोबाइल वालेट का डिजिटल समतुल्य, बोतिक वालेट और बोतिक बटुए जैसा है तो इसका सही उत्र जगा अप्शन C, A और B दोनो अगला प्रशन है, इन्टरनेट से हम क्या-क्या काईरियक कर सकते हैं अप्शन A, Lendin, ऑप्शन B, शिक्षा, ऑप्शन C, मनोरंजन और अप्शन D, उप्रक सभी तो इसका सही उत्र जगा अप्शन D, उप्रक सभी क्योंकि इन्टरनेट से हम लेंदेन, शिक्षा और मनोरंजन जैसे सभी काईरियक कर सकते हैं अप्शन A, HTML का पूरा नाम है अप्शन A, हस्तल लिए मंडेवल बाषा अप्शन B, हस्तल लिए मशीन बाषा अप्शन C, हाइपर टेक्स मार्क अप बाषा और अप्शन D, उप्शन D, इनमें से कोई नही तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Hypertext Markpage जिसे हम short में HTML कहते है अगला प्रशन है, Wi-Fi का पूरा नाम है option A, Wireless Fidelity, option B, Wireless Network option C, Web Fidelity, और option D, Web Filter तो इसका सही उत्रोज़ेगा option A, Wireless Fidelity क्योंकि Wi-Fi का पूरा नाम Wireless Fidelity है अगला प्रशन है, www का पूरा नाम है option A, World Wireless Web option B, World Wide World option C, Wide Web World और option D, World Wide Web तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, World Wide Web जिसे हम short में www कहते हैं अगला प्रशन है, इन में से online बुकतान के लिए आविशक नहीं है option A, Credit Card, option B, Net Banking option C, Cash, और option D, Electronic Nugat तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Cash क्योंकि हमें online बुकतान के लिए cash की आविशकतान नहीं होती है अगला प्रशन है, अंचाई mail को क्या कहा जाता है option A, Spam option B, Junk option C, A और B option D, इन में से कोई नहीं तो इसका सही उत्रोज़ेगा option A, Spam क्योंकि अंचाई mail को Spam कहा जाता है अगला प्रशन है computer virus कैसे एक computer से दूसरे computer में फैल जाता है option A, Suncrimit Disk option B, Network Link option C, Download Program के द्वारा और option D, उप्रग सभी तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, उप्रग सभी क्योंकि computer virus, Suncrimit Disk, Network Link और Download Program के द्वारा एक computer से दूसरे computer में फैल जाता है तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, उप्रग सभी अगला प्रशन है निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल नहीं है option A, TCP option B, IP option C, A और B दोनो option D, IRC तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, IRC क्योंकि IRC एक प्रोटोकॉल नहीं है अगला प्रशन है इंटरनेट पर online form बढ़ने पर जो data website पर जाता है उसे क्या का जाता है option A, Downloading option B, Uploading option C, Surfing और option D, Network Link तो इसका सही उत्रोज़ेगा option B, Uploading क्योंकि इंटरनेट पर हम जब online form बढ़ते हैं जो जो data website पर जाता है उसे uploading कहा जाता है तो इसका सही उत्रोज़ेगा option B, Uploading अगला प्रशन है hard disk से delete की गई file किस में बेजी जाती है option A, Motherboard option B, Clipboard option C, Recycle Bin option D, इन में से कोई नहीं तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Recycle Bin क्योंकि जब हम कोई भी file hard disk से delete कर देते हैं तो वा recycle bin में बेजी जाती है तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Recycle Bin अगला प्रशन है computer में typing करते समये दो सब्दों के बीज जगा छोड़ने के लिए किस की का उप्योग किया जाता है option A, Backspace option B, Shift option C, Control option D, Space Bar तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, Space Bar क्योंकि computer में हम typing करते समये दो सब्दों के बीज जगा छोड़ने के लिए Space Bar का उप्योग करते हैं अगला प्रशन है किसी बार के program से आपके computer को सुरक्षित रगने के लिए किसका उप्योग करेंगे option A, File Compression Program option B, Backup Program option C, Antivirus Program और option D, या सबी तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Antivirus Program क्योंकि किसी बार के program से हमारे computer को सुरक्षित रगने के लिए हम Antivirus Program का उप्योग करेंगे अगला प्रशन है RFID का पूरा नाम है option A, Red File ID option C, Radio Field ID option C, Radio Frequency Identification Decoding और option D, इनमें से कोई नहीं तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C Radio Frequency Identification Decoding जिसे हम शॉर्ट में RFID कहते हैं अगला प्रशन है AC तकनिकी जो computer को अनुशे की तरह काम करने में सक्षन बनाती है option A, Virtual Reality option B, Robotics option C, Artificial Intelligence और option D, उपर के सभी तो इसका सही उत्रोज़ेगा option C, Artificial Intelligence अगला प्रशन है G2E का तात्परी है option A, Back Office option B, Government to Business option C, Government option D, Government to Employ तो इसका सही उत्रोज़ेगा option D, Government to Employ क्योंकि G2E का तात्परी है Government to Employ है वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सस्क्राइब ज़रूर कर दीजेगा अधिक जानकारी के लिए हमारे ये वीडियो देखिए जिसे आप R.S.A.T. में बहुत ही अच्छे नंबर ला सकते हैं तब तक के लिए सिखते रहे हैं इसाज इंडिया के साथ वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद झाल